भारत को छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त sandeep maurya और आप देख रहे हैं संदीप बॉलीवुड। जैसा कि आपको डायलॉग से ही समझ में आ गया होगा, मैं यहां पे आया हूं tejas मूवी को रिव्यू करने। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज 8 अक्टूबर है, यानी कि आज के दिन इंडियन एयरफोर्स डे है, जो कि बहुत ही गर्व की बात है। और आज के दिन इस मूवी का ट्रेलर आना बहुत अच्छी बात है और डेडिकेटेड है हमारी इंडियन एयरफोर्स को ये ट्रेलर, और स्टोरी भी इसी के इर्द गिर्द घूमती है। आज हम लोग इस मूवी के ट्रेलर को रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि क्या ये मूवी लोगों के दिलो दिमाग पे छा पाएगी, क्या ये मूवी बॉलीवुड जिस तरीके से बैठ रहा था, अभी कुछ मूवियाँ आई हैं back to back hit, Bollywood फिर से ट्रैक पे आ रहा है, क्या ये मूवी बॉलीवुड को इस ट्रैक पे ले जा पाएगी और क्या kangana ranaut ने इसमें वैसी एक्टिंग की है, क्या उस उम्मीद पे खरी उतरी, ये सब जानने के लिए मेरा पूरा वीडियो ज़रूर देखें। उससे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियो के अपडेट्स आपको मिला मिल जाए। तो ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं इस ट्रेलर का रिव्यू। आइए हुजूर, चढ़ाते हैं हम आप पे अपने इस वीडियो का सुरूर। जी हाँ दोस्तों, आज tejas मूवी का ट्रेलर आ गया है और ये ट्रेलर आप देखेंगे, माने कि जिस तरीके से स्टार्टिंग होती ट्रेलर की, भारत को छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं, और उसके बाद आप देखेंगे कि ट्रेलर में जब kangana ranaut की एंट्री होने वाली होती है तो एक डायलॉग होता है कि अगर मिशन आसान हो तो आप उसे मत बुलाइए, लेकिन अगर मिशन बहुत ही कठिन हो, लगता है कि ये नहीं इम्पॉसिबल है, तो आप उसे ज़रूर बुलाइए। और उसके बाद kangana ranaut की एंट्री, माने कि mind blowing super entry kangana ranaut की। और kangana ranaut ने जिस तरीके से इसमें एक्टिंग की है, जिस तरीके से इन्होंने डायलॉग डिलीवरी की है ना, दिल ले लिया इन्होंने मेरा। और kangana ranaut माने कि हर एक रोल में फिट बैठती हैं, जिस भी रोल में वो जाती हैं उसमें घुल जाती हैं। और इसमें देखिए इस ड्रेस में काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं और काफ़ी मतलब तरी, अच्छी तरीके से इस रोल को इन्होंने निभाया है और इनकी डायलॉग डिलीवरी ने तो मेरा दिल ले लिया है। kangana ranaut मैं जितनी तारीफ़ करूं उतनी कम है और एकदम करेक्टर के साथ हर अच्छी तरीके से इन्होंने इंसाफ किया है। और बाकी इसके डायलॉग्स बहुत ही आ, अच्छे लिखे गए हैं और काफ़ी समझ में आ रहे हैं और किसी भी मूवी के जान होते हैं इसके डायलॉग्स। जिन्होंने भी डायलॉग लिखे हैं दिल से दिल तक उनको सैल्यूट है और देशभक्ति से डूबी हुई ये मूवी है। और जिस तरीके से इस मूवी का पिक्चराइजेशन किया गया है ना, ओ my God, बस यही आप सीन देखिए आसमान के, फाइटर जेट के ऊपर लड़ाई के, काफ़ी गजब के सीन है। हॉलीवुड लेवल का सिनेमेटोग्राफी की गई है दिल से दिल तक। और इसमें जो भी एडिटिंग की है, कलर करेक्शन किया है, बहुत ही खूबसूरत कलर करेक्शन किया गया है और इसका एक एक सीन आपका दिल जीत लेगा। और अब मैं दावा करता हूं कि जब भी आप इस मूवी को थिएटर में देखेंगे ना, तो आपके रग रग में देशभक्ति घुल मिल जाएगी। और इसमें आतंकवादियों को भी दिखाया गया है, पाकिस्तान के साथ जंग दिखाई गई है, काफ़ी अच्छे से स्टोरी लाइनअप की गई है। और इसको देखने से लगता है कि इसमें एक महिला शक्ति को भी दर्शाया गया है आजकल। और आपको पहले पता होगा कि हमारे देश में पहले महिला फाइटर पायलट नहीं होते थे, लेकिन 2015 से हमारे देश में महिला फाइटर पायलट्स आ गए हैं और उन्हीं को इसे में दिखाया गया है, उन्हीं की शौर्य गाथा की गई है। कंगना ने उन्हीं का ही रोल किया है और kangana ranaut एक मिशन पे जाती हैं और उस मिशन को लीड करती हैं। और जिस तरीके से माने कि करेक्टर में क-, kangana ranaut गई हैं ना, दिल से दिल तक उनको सैल्यूट है। और इसका बैकग्राउंड म्यूज़िक बहुत ही खूबसूरत है और ट्रेलर में आप बंधे रहेंगे शुरू से आखिरी तक। और मुझे तो ये चीज़ बहुत अच्छी लगी, जिन्होंने भी ट्रेलर काटा है ना, बहुत ही अच्छे से ट्रेलर बनाया है, बहुत ही अच्छे से ट्रेलर को एडिट किया है। आप इसमें पूरी तरीके से कहानी कंफर्म नहीं कर सकते और ट्रेलर की एक मेन जान यही होती है कि पूरी कहानी ना पता चले, एक सस्पेंस बन जाए, वो सारी चीज़ें इन सब में हैं। मुझे तो ओवरऑल इसका ट्रेलर बहुत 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 अच्छा लगा। और ख़ास तौर से कंगना ने जो डायलॉग मारा है ना कि अगर आप भारत को माँ समझ के प्यार नहीं कर सकते तो आप जिसे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं उसको ही समझ लीजिए। एक एक डायलॉग माने कि आपके दिल को छुएगा और देशभक्ति को जगाएगा। तो कौन-कौन इस मूवी को देखने जा रहा है नीचे comment करके ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है ये मूवी एक बार फिर से ब्लॉकबस्टर होगी या नहीं होगी? और भी कई सवाल हैं। kangana ranaut जिस तरीके से बेबाक टिप्पणी करती आई हैं, बहुत दिन बाद वापसी कर रही हैं, क्या kangana ranaut एक बार फिर से नेशनल अवार्ड की तरफ बढ़ रही हैं? <laughs> फिलहाल ये था मेरा सवाल, आप नीचे comment करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और भी आने वाले अपडेट्स के लिए। जय माता दी, जय हिंदुस्तान, लव you a lot.